प्यारे साथियों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है एक बेहतरीन स्पेशल क्लास में, जिसमें हम कर रहे हैं R S Agarwal third writer का कंप्लीट सॉल्यूशन। जी हाँ, तो 70 क्वेश्चन हमने आपको बता दिया था, तो हम शुरुआत करेंगे 71 से। उम्मीद है कि जितने भी सेशंस आपको आर एस अग्रवाल के मिल रहे हैं वो बहुत ही इंटरेस्टिंग तरीके से आप पढ़ रहे होंगे। एक भी क्लास छूटना नहीं चाहिए। हर एक क्वेश्चन का मतलब जो आर एस अग्रवाल की जो नई किताब आई है ना, जो लेटेस्ट वर्जन, उसका कंप्लीट सॉल्यूशन कर रहे हैं, ठीक है। और आप एकदम बिल्कुल एक एक क्वेश्चन बारीकी से सीखिए, बुक में और हमारे सॉल्यूशन में बहुत अंतर रहेगा, ठीक है। चलिए शुरुआत करते हैं। करें एक वस्तु के मूल्य में 10% कमी कर देने के बाद इसके मूल्य को, इसे मूल्य रूप में, मूल्य रूप मतलब जो प्रारंभिक रूप था, मूल्य रूप में लाने के लिए कितने प्रतिशत की वृद्धि करनी होगी। मान लीजिए कह रहे एक वस्तु के मूल्य में 10% कमी, मान लीजिए कि वस्तु का मूल्य सर प्रारंभिक मूल्य 100 था, इसमें हमने 10% की कमी कर दी, यानी ये फाइनली हो गया 90। सवाल कह रहे एक वस्तु के मूल्य में 10% की कमी कर देने के बाद इसे मूल्य रूप में लाने के लिए कितने प्रतिशत की वृद्धि करनी होगी। तो सर 100 वाला जब 90 हो गया, हमको इसको फिर से 100 में लाना है, तो आप ही हमें बताओ कि कितने की वृद्धि करनी होगी। 10 की वृद्धि। अगर मन में 10% विचार चल रहा है तो बिल्कुल गलत बात, 10 की वृद्धि, लेकिन प्रश्न कह रहा है प्रतिशत वृद्धि। कहेंगे सर जब आप बोले कि 10 की कमी तो हम डायरेक्ट 90% लिख दिए, आप कह रहे हैं 10 की वृद्धि तो डायरेक्ट 100% क्यों नहीं लिख सकते हम? कहेंगे नहीं, इसलिए नहीं लिख सकते ना क्योंकि जब कमी कर रहे थे तो तुलना 100 से कर रहे थे, वृद्धि करने की बारी आई तो तुलना 90 से करें। तो यानी जब तुलना 100 से करना हो तो डायरेक्ट वृद्धि या डायरेक्ट कमी, लेकिन इसके अलावा किसी और से करना हो तो ये प्रोसेस। कह रहे हैं एक वस्तु के मूल्य में 10% कमी कर देने पर 100 वाला 90 हो गया, इसे मूल्य रूप में यानी 90 वाले को 100 रूप 100 में लाने के लिए कितने की वृद्धि, तो वृद्धि 10 का, लेकिन प्रतिशत वृद्धि बराबर वृद्धि गुने 100, और वृद्धि होगा तो आपने किसमें वृद्धि की, 100 में कि 90 में? सर 90 में हमने वृद्धि की तब तो वो मूल्य रूप में आया, 100 में आया, यानी या फिर कहिए कि 10 की वृद्धि हुई 90 में, प्रतिशत का मतलब 100%, 0 से 0, यानी आपका 100 बटे 9 जब होगा तो ग्यारह पूर्णांक एक बटे नौ प्रतिशत। यहां तक क्लियर हुआ? देखिए ये डी नंबर ऑप्शन। तो एक बेहतर सेशन, एक बहुत ही स्पेशल क्लास हम आपके लिए करवा रहे हैं R S Agarwal third writer. पूरी बुक का कंप्लीट सॉल्यूशन देंगे, बस समय दीजिए, ठीक है। टाइम लगेगा, आप चाहेंगे कि जल्दबाजी में कोई चीज हो जाए, ये पॉसिबल है नहीं। चलिए फिर अगले क्वेश्चन पे हम आते हैं, ठीक है। सवाल एक और है, ये बड़ा बेहतरीन क्वेश्चन है, थोड़ा टाइम देना पड़ेगा इस क्वेश्चन को, अच्छे से समझना पड़ेगा।
सवाल कह रहा है एक व्यक्ति ने एक घर पांच लाख रुपए में खरीद कर किराए पर दे दिया, वह प्रतिवर्ष कुल किराए का साढ़े बारह प्रतिशत मरम्मत पर खर्च करता है तथा सोलह सौ साठ रुपया प्रतिवर्ष गृह देता है। गृह कर जिसको टैक्स बोलते हैं ना, होम टैक्स, ठीक है, गृह कर देता है। इस प्रकार उसे प्रतिवर्ष अपनी लागत का दस प्रतिशत धन मिलता है। देखिए लागत कितना था, इसको कितना मिला, ठीक है, कितना धन मिला, तो आप पहले यहां से ये निकाल लीजिए कि भाई कितना धन मिला। तो लागत कितना था, पांच लाख, एक दो पांच जीरो तीन चार पांच, इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार, इसका दस प्रतिशत निकालेंगे तो दस बटे सौ, डबल जीरो से डबल जीरो, कहेंगे सर इसको कितना मिला, पचास हजार रुपया मिला। ये एक लाइन हमने क्लियर कर दिया, अभी क्वेश्चन बाकी है। कह रहे एक व्यक्ति ने एक व्यक्ति ने एक घर पांच लाख में खरीद कर किराए पर उसको दे दिया, वह प्रति वर्ष कुल किराया का साढ़े बारह प्रतिशत मरम्मत आदि में खर्च करता है और सोलह सौ साठ रुपया का वो गृह गृह कर यानी घर का टैक्स देता है, मतलब हाँ, इस प्रकार उसे प्रतिवर्ष अपनी लागत का दस प्रतिशत धन मिल जाता है। तो पांच लाख लगाया था दस परसेंट, तो पांच लाख का दस परसेंट यानी हर वर्ष उसको पचास हजार रुपया बचता है। तो कह रहे घर का मासिक किराया कितना होगा। तो देखिए ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। मान लीजिए कि ये क्वेश्चन नंबर सेवेंटी टू है, मान लीजिए यहां से हम इसका सॉल्यूशन शुरू करते हैं। मान लीजिए कि घर का जो मासिक किराया पूछ रहा है, देखो वार्षिक नहीं पूछ रहा है, मासिक किराया, तो मासिक किराया आप मान लीजिए कि एक्स रुपया होगा। सुनो हमारी बात, यानी हर महीने कितना रुपया किराया मिलता होगा उसको, एक्स रुपया। तो आप यहां से लिख दीजिए वार्षिक किराया, समझिए इस चीज को, कौन सा किराया, वार्षिक किराया। तो देखो एक महीना, एक वर्ष में बारह महीना होता है, एक महीना में एक्स किराया तो बारह महीना में बारह एक्स। यहां तक सबको क्लियर है? सब लोग कहिए जी सर बिल्कुल क्लियर है। अब देखिएगा कि ये खर्च कितना करता है, ठीक है, तो आप यहां से लिख दीजिए खर्च, ठीक है, कि ये कितना खर्च करता है। बहुत बेहतरीन क्वेश्चन है ये। आप लिख दीजिए वार्षिक खर्च। देखिए कुल किराया कितना है जी, वार्षिक किराया बारह एक्स, बारह एक्स का यहां पर देखिए कुल किराए का साढ़े बारह प्रतिशत मरम्मत करता है। तो कुल किराया कितना है, तो कहेंगे कुल किराया यानी वार्षिक किराया, वार्षिक किराया बारह एक्स है, बारह एक्स का साढ़े बारह प्रतिशत यानी पच्चीस बटे दो प्रतिशत ये मरम्मत कराया, और इसी के साथ ही साथ सोलह सौ साठ रुपया टैक्स दिया। सोलह सौ साठ रुपया क्या दिया, टैक्स दिया। तो इसको अगर सॉल्व करेंगे तो देखो इसको पच्चीस बटे दो है ना, और ये जो प्रतिशत है इसको हटाएंगे, ठीक है, एक सेकेंड, ये सही है ना, हाँ जी, पच्चीस बटे दो प्रतिशत है, यहाँ पर हम ऐसे लिखेंगे पच्चीस बटे दो प्रतिशत। तो जब ये प्रतिशत हटाएंगे तो बटा में सौ हो जाएगा, ठीक है, ये ऊपर किराया एक्स रुपया कट गया था, ठीक है। तो 25 अब प्रतिशत हटाएंगे तो बटा में 100 हो जाएगा, यानी ऐसे। अब प्लस सोलह सौ रुपया और इसका खर्च है ना, खुद देखो सोचकर, बहुत ही सिंपल सा मेथड है कि मासिक किराया, हमने प्रश्न क्या पूछ रहा है, घर का मासिक किराया जो पूछा हमने उसको एक्स माना, तो हमने कहा सर महीने का किराया एक्स रुपये, तो एक महीना में बारह, एक वर्ष में बारह महीना, तो वार्षिक किराया पूरे एक साल का किराया जो है वो बारह एक्स है, क्योंकि एक, एक वर्ष में बारह महीना होता है। खर्च क्या कर रहा है, करे कुल किराए का, देखिए कुल किराए का साढ़े बारह प्रतिशत मरम्मत पर, तो कुल किराया कितना था बारह एक्स, बारह एक्स का साढ़े बारह प्रतिशत यानी पच्चीस बटे दो, अब प्रतिशत हटाएंगे तो बटा में सौ, ये मरम्मत किया। साथ ही साथ सोलह सौ साठ रुपया का टैक्स दिया, वो गृह कर दिया, तो वो भी एक तरह का खर्च ही है। तो हम इसको कैलकुलेट करते हैं, पच्चीस चक सौ, ठीक है, तो ये आपका हो जाएगा, ठीक है, ये यहां पर ऐसे हो जाएगा चार तिया बारह थ्री एक्स, आप इसको ऐसे लिख सकते हैं three x by two plus सोलह सौ साठ रुपये, ये इसका खर्च है जी। देख लीजिए यहां तक क्लियर है, three x by two plus सोलह सौ साठ रुपया। अब देखिए कि भाई इसको बच धन कितना मिला, धन मिला पचास हजार, तो ये पचास हजार क्या बना, जैसे धन मिलना यानी आपको किराया आया, यानी वो आपकी सेविंग है ना, जैसे आपने किराए पर घर को लगाया और आपको हर साल पचास हजार रुपया मिला, मिला कहिए या कहिए सर बचा, यानी बचत। तो देखो भाई यहां पर हम लिखते हैं बचत, थोड़ा सा ध्यान दीजिए। तो कुल किराया कितना है, कहेंगे सर कुल किराया था बारह एक्स, बारह एक्स में आप खर्चा कितना करते हैं, तेरह, three x by two plus सोलह सौ साठ, three x by two plus सोलह सौ साठ रुपया, ये ये आपका खर्च है भाई। अगर आय में खर्च को घटा देंगे तो बचत, और बचत कितना है भाई पचास हजार रुपये। थोड़ा सा ये मेथड लंबा है क्योंकि क्वेश्चन का लेवल है। अब क्या करिए कि twelve x minus three x by two, और ये यहाँ माइनस हो जाएगा ना, प्लस माइनस माइनस, लेकिन इधर जाएगा तो फिर माइनस वाला प्लस हो जाएगा। तो पचास हजार और सोलह सौ साठ, इक्यावन हजार छह सौ साठ। कैसे किया हमने, ये माइनस प्लस माइनस हो जाएगा, तो माइनस जब ब्रैकेट के उस साइड जाएगा तो फिर तो प्लस ही होना है, तो हमने प्लस कर दिया भाई। यहां तक देखो कुछ नहीं करना है, बारह दूनी चौबीस एक्स में थ्री एक्स बाई टू करिएगा तो इक्यावन छः सौ साठ रुपया। अब देखो चौबीस एक्स में तीन एक्स गया, इक्कीस एक्स बटे दो बराबर इक्यावन हजार छः सौ साठ। अब देखो करना क्या, सात से काट दो, सत्ती इक्कीस तीन बार में, सत सते उनचास, सत्ती इक्कीस, पाँच सत्ती अठी छप्पन, ये आपका ऐसे हो गया। फिर से तीन से भी कट जाएगा, तीन से कटेगा, तीन दूनी छः, चौबीस बार में चौबीस तिया बहत्तर, छः तिया अठारह, एक बार में जीरो, तो x बटे two is equal to two four six zero, ठीक है। Then x is equal to ये भाग में उधर गुना में उनचास सौ बीस रुपया। आपने सवाल क्या करा था, ये थोड़ा सा मेथड ये लंबा गया लेकिन बेटर सॉल्यूशन है। आपने प्रश्न में पूछा गया था घर का मासिक किराया। देखो जी सर, घर का मासिक किराया हमने क्या माना था, मासिक किराया हमने माना था x, और x की वैल्यू चार हजार नौ सौ बीस रुपया। कह दीजिए सर बिल्कुल गणित एकदम मक्खन हो रहा है। आई बात समझ में? तो देखो इस क्वेश्चन को लंबा करने का रीजन था कि इस क्वेश्चन में कॉन्सेप्ट था, लेवल है भाई, नहीं टुकड़ों में बटा हुआ इसका सॉल्यूशन, तो इसलिए थोड़ा तो समय देना पड़ा इस क्वेश्चन के लिए, बाकी आप लोगों को कोई दिक्कत नहीं है। अब चलिए हम आगे बढ़ते हैं। यहां तक क्लियर है आप सभी का? कहेंगे हाँ जी सर यहाँ तो आपका क्लियर हो गया, बिल्कुल समझ पा रहे हो। जब यहाँ सीख पा रहे तो अगला क्वेश्चन आप बेहतर तरीके से करिएगा। सवाल कह रहा है रमेश अपनी आय का 20% बचत करता है, आय बराबर बचत प्लस खर्च, ये आपको पता होगा पहले से। रमेश अपनी आय का 20% बचत करता है, आ, दो वर्ष बाद उसकी आय में 20% की वृद्धि होने के बाद भी वह पहले जितना ही बचत करता है। भाई क्या बात है, ठीक है, तो बचत कर सकता है तो उसके खर्च में कितने की वृद्धि। देखो समझो इस चीज को, मान लो कि रमेश की आय जो है वो पहले 100 था, ठीक है, तो वो बचत कितना करता है? कह रहा है रमेश अपनी आय का 20% बचत करता है। तो ऑब्वियसली सिंपल सी बात है कि देखो कोई एक्स वैक्स ज्यादा यूज नहीं करेंगे रियर केस में, जैसे पिछले क्वेश्चन में एक्स हुआ, ठीक है। तो आय 100% बचत 20%, तो आप खुद ही बताइए ना कि खर्च कितना। कहेंगे सर खर्च 80% हो जाता होगा, 100 में 20 ही बच रहा है तो 80% खर्च। अब इसी में एक वर्ड और यूज किया गया कि यदि उसकी आय में 20% की वृद्धि हो जाए। अब अगर आय की बात करें, ठीक है, अब अगर आय की बात करें तो आय हो गया 20% वृद्धि, यानी आय हो गया 120%। कह रहे उसके बावजूद भी पहले जितना बचत करता है, तो बचत कितना कर रहा है 20%, तो डायरेक्ट 20 नहीं घटाएंगे। हमने बोला जब तुलना 100 से हो तब डायरेक्ट जोड़ घटा सकते हैं। अब 120 हो गया ना, तो अब 20% का बचत करने का मतलब है कि 80% खर्च करता होगा, तो 80 बटे सौ। देखो कैलकुलेशन अच्छे से सीखो यहां पर एकदम बिल्कुल। कह रहा है अगर उसकी आय 20% वृद्धि होने के बावजूद भी पहले जितना ही बचत करता है, तो पहले बचत करता था 20%, या तो आप डायरेक्टली 20% निकालो, 20 बटे सौ डबल जीरो से डबल जीरो, तो बचत कितना किया भाई 24%। तो आप हमें बताइए कि खर्च कितना। देखो अब आय बढ़ गया ना, 120 में 24% खर्च हुआ, 120 में 24% खर्च हुआ, तो सॉरी 120 में 24% बचत हुआ, तो खर्च होता है आय माइनस बचत। 120 में 120 में 24 घटाएंगे, कहेंगे सर खर्च हो गया छियानवे परसेंट। देखिए आय कम होता था तो खर्चा कम था, आय बढ़ गया तो, तो खर्चा भी बढ़ गया भाई। तो सवाल कह रहा है कि उसके खर्च में कितने परसेंट की वृद्धि, जो खर्च 80 परसेंट था अब 96 हो गया, तो आप बताइए खर्च में कितने की वृद्धि। कहेंगे सर 80 वाला छियानवे हो गया, 16 परसेंट की वृद्धि। प्रतिशत वृद्धि बराबर वृद्धि गुने सौ, प्रतिशत वृद्धि बराबर वृद्धि गुने सौ। अब वृद्धि हमेशा छोटे वालों में, 80 में बढ़ाना, ये तो बढ़ के आया छियानवे, तो कहेंगे सर 16 की वृद्धि हुई 80 में, ऐसे भी लिख सकते हो, तो 16 पचे अस्सी, बीस पचे सौ, कहेंगे सर उसके, आ, उसके खर्च में 20% की वृद्धि हुई। ये तरीका, ये जो कॉन्सेप्ट हम आपको दे रहे हैं वो सबसे नया दिख रहा होगा आपको, समझ में आ रहा होगा, ठीक है। बस बने रहिए, धैर्य और संयम रखिए, बहुत बेहतरीन क्लास हम आपको यहाँ पर प्रोवाइड करेंगे। इसके बाद आप कोई भी एग्जाम में जाकर बैठ जाओ भाई, वो रेलवे ग्रुप डी हो या एसएससी सीजीएल हो, ठीक है, आपको ग्रुप डी से उठाकर सीजीएल तक का लेवल देंगे। अब आपको डिपेंड करता है, कुछ लोग कहते हैं सर ये बैच, ये कोर्स रेलवे के लिए है, एसएससी के लिए, डिफेंस के लिए, आ, कोई, हम तो कहते हैं ना कि आप एकदम एमटीएस से शुरू करिए और सीजीएल तक जाइए, प्रीवियस ईयर्स उठाइए और हमारा कंटेंट, हमारा कॉन्सेप्ट देखिए और हमारे बताने का तरीका ऑटोमेटिकली आपके, देखिए ये एजुकेशन है, मुंह ज्यादा नहीं बोलता है, ये ज्यादा बात ये करता है भाई, कॉन्सेप्ट यहां से निकलता है, यहां से थोड़ी नहीं। <laughs> चलो फिर आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 74। देखो भाई सवाल बड़ा बेहतरीन है, ये क्वेश्चन नॉर्मली नोट्स वगैरह में कई बार देखने को मिला है, सेट प्रैक्टिस वगैरह में, ये जो हमने आपके स्क्रीन पर रखा है। आइए इस प्रश्न के अगर सॉल्यूशन की बात करें, सवाल कह रहे हैं 405 मिठाइयां कुछ बच्चों को इस प्रकार वितरित की गई है कि प्रत्येक बच्चों को मिलने वाली मिठाइयों की संख्या कुल बच्चों की संख्या का 20% था, तो प्रत्येक बच्चे को कितनी मिठाई मिली? कह रहे हैं 405 कितनी मिठाई है भाई? कहेंगे सर 405 मिठाई है और यही 405 मिठाई को डिस्ट्रीब्यूट करना है। तो कह रहे हैं 405 मिठाइयां कुछ बच्चों को इस प्रकार वितरित किया गया है कि प्रत्येक बच्चे को मिलने वाली मिठाइयों की जो संख्या है वो कुल बच्चों की संख्या का 20%। तो मान लीजिए कि यहां पर बच्चा जो है वो यक्स है, ठीक है, तो प्रत्येक बच्चे को कितनी मिठाई मिली? देखिए प्रश्न में दिया हुआ है कि मिलने वाली मिठाइयों की संख्या प्रत्येक बच्चों की संख्या का 20%, तो बच्चों की संख्या x है और x का बीस प्रतिशत यानी बीस बटे सौ, यानी ये पांच बार में, यानी प्रत्येक बच्चे को कितनी मिठाई मिली, एक्स बटे फाइव। अब देखिए कुल मिठाइयां कैसे निकलेगी। मान लो आपने पचास बच्चे को तीन तीन मिठाइयां दी तो कितनी बटी, डेढ़ सौ। पचास बच्चों को चार चार दे दो, दो सौ। साठ बच्चे को पांच पांच दे दो तो तीन सौ मिठाई। यानी बच्चों की संख्या और प्रत्येक बच्चे को मिलना मिलने वाली मिठाइयों की संख्या को आपस में गुना कर दे तो हमें ये पता चल जाएगा कि हमने कितनी मिठाइयां बांटी। तो प्रश्न क्या कह रहा है भाई, प्रश्न कह रहा है, प्रश्न कह रहा है बिल्कुल आसान तरीके से कि प्रत्येक बच्चे को कितनी मिठाइयां मिली। हम बोलेंगे सर कुल बच्चों की संख्या x थी, प्रत्येक बच्चे को हमने x बटे फाइव मिठाई दी। यहाँ देखिए ना, प्रत्येक कुल बच्चा x था और प्रत्येक ये कितने को मिला x बटे फाइव भाई, प्रत्येक बच्चे को। कहेंगे कुल बच्चों की संख्या x थी और प्रत्येक बच्चे को x बटे फाइव मिठाई बांटी गई और बांटते बांटते हमने बांट डाला चार सौ पांच। हो गया भाई। तो ये हो गया एक्स स्क्वायर, एक्स स्क्वायर बराबर इधर गुना करिए तो पांच पचे पच्चीस और चार पांच पचे पच्चीस और पांच चक बीस। देखो जी टू जीरो टू फाइव गुना करके देख लो, पांच चक दो हजार, पांच पचे पच्चीस। लेकिन हमें एक्स स्क्वायर नहीं चाहिए, हमें चाहिए एक्स की वैल्यू यानी under root two zero two five. दो हजार पच्चीस का वर्गमूल निकाल कर देख लेना, पैंतालीस आएगा। सवाल क्या पूछा, कह रहे प्रत्येक बच्चे को कितनी मिठाइयां मिली। अगर प्रश्न पूछता कि कुल बच्चों की संख्या, तो अगर बच्चा बोलता तो बच्चों की संख्या x थी और x का मान पैंतालीस होता। लेकिन ये नहीं पूछ रहा है, करे प्रत्येक बच्चे को कितनी मिठाई, ठीक है, तो प्रत्येक को कितना मिठाई मिला, तो यहाँ देखिए सर प्रत्येक को x बटे पांच मिठाई मिल रहा है, x की माँ, x का वैल्यू पैंतालीस है, पैंतालीस बटे पांच यानी नौ व्यक्ति, नौ। अब पैंतालीस गुने नौ करो, देखो चार सौ पांच आता है कि नहीं आता है। तो आपसे पूछ रहा है कि प्रत्येक बच्चे को कितनी मिठाइयां मिली, सर जी नौ। कुछ लोग पैंतालीस को मार रहे हैं, वो गलत उत्तर है। हाँ, अगर इसी में पूछता कि कुल बच्चों की कितनी संख्या थी तो कहेंगे सर पैंतालीस स्टूडेंट था, हर एक को नौ नौ मिठाई दी है, पैंतालीस गुने नौ करिए ना, चार सौ पांच आ गया। यानी आपके प्रश्न का उत्तर फोर्टी फाइव बिल्कुल नहीं है, आपके प्रश्न का उत्तर है नौ, क्योंकि प्रश्न में जो पूछा गया वही बोलिएगा ना, वही आंसर दीजिएगा ना, कि कुछ भी लिख दीजिएगा आप लोग। क्लियर है? एक बार कह दीजिए गणित एकदम मक्खन हो रहा है सर, सब लोग एक बार कह दीजिए कि गणित माने तो बिल्कुल मक्खन, ठीक है। Ready for the next question. अगला क्वेश्चन भाई, क्वेश्चन नंबर पचहत्तर कह रहे एक परीक्षा में छह सौ चालीस छात्र, ठीक है, एक परीक्षा में छह सौ चालीस छात्र तथा तीन सौ साठ छात्राएं सम्मिलित हुई। टोटल जोड़कर देख लो भाई एक हजार स्टूडेंट हुआ।
बात एकदम समझ में आया? कह रहे इसमें से 60% लड़का और 80% लड़की सफल रहे, तो फैल का प्रतिशत बताइए बराबर है। देखिए पहले आप यहां निकाल लीजिए फैल, डायरेक्ट पॉइंट पे आइए कि कितना स्टूडेंट फैल हुआ, ठीक है। तो भाई लड़का कितना था? लड़का था 640, लड़का कितना था? 640, और 640 में 60% लड़का पास हुआ। तो पास से हमको क्या मतलब, सीधे फैल निकालिए ना। कुल संख्या 100% और अगर 60% पास हुआ तो 40% फेल हुआ होगा, 40/100। लड़की थी भाई 360 गो, अब इसमें से 80% पास हुई तो फेल कितना हुई होगी? 20%। कुछ नहीं करना है, डबल जीरो से डबल जीरो और डबल जीरो से डबल जीरो, चार चक सोलह और छः चक चौबीस एक पच्चीस, अब प्लस छत्तीस दूनी, सॉरी इसको अच्छे से लिख दें, ये हो जाएगा दो सौ छप्पन और ये हो जाएगा छत्तीस दूनी बहत्तर। सवाल समझिए इस चीज को, जुटकर आएगा छः दो आठ और सात पाँच बारह और दो एक तीन, भाई तीन सौ अट्ठाईस लड़का स्टूडेंट जो फेल हुए। अब देखिए शॉर्टकट हम आपको समझाते हैं। कुल स्टूडेंट कितना था? कहेंगे सर कुल स्टूडेंट सौ था, सॉरी हजार था, जोड़कर देखिए ना हजार, और इस हजार में पास फेल कितना हुआ? तीन सौ अट्ठाईस। अगर इसकी वैल्यू प्रतिशत में निकालनी हो तो हम डायरेक्ट कहेंगे कि सौ में अगर सौ का रेशियो, अगर हजार का रेशियो है तो डायरेक्ट आप लोग बत्तीस दशमलव आठ प्रतिशत कर सकते हैं। लेकिन नहीं तो सीखिए कि सर तीन सौ अट्ठाईस गो फेल हुआ टोटल हजार स्टूडेंट में, अब प्रतिशत चाहिए तो प्रतिशत का मतलब सौ परसेंट डबल जीरो से डबल जीरो, तीन सौ अट्ठाईस बटे दस करेंगे तो बत्तीस दशमलव आठ प्रतिशत। तो इतना नहीं भी कर सकते थे, लेकिन चलो हमने इसलिए किया क्योंकि हर बच्चों के बस की बात नहीं है ये कॉन्सेप्ट को क्लियर कर पाना। 75 क्वेश्चन हमने परसेंटेज के कवर कर चुके कर दिया है। यहाँ तक आपको ये चौथा सेशन चल रहा है, इतने में आपको चौथा या पांचवा, पांचवा जो भी है, ठीक है ना, ये पांचवा सेशन है। इतने में आपको बहुत कुछ सीखने को और बहुत कुछ देखने को मिला होगा। यहाँ तक बात क्लियर है? कहेंगे हाँ जी सर बिल्कुल सही बात। बढ़े हम आगे, बढ़े, कॉन्सेप्ट क्लियर हो रहा है। चलो एक और सवाल देखो जी, कह रहा है एक परीक्षा में पूरी कक्षा का औसत अंक 80 है, इसमें से 10 प्रतिशत विद्यार्थियों ने पंचानवे अंक तथा शेष 20 प्रतिशत ने 90 अंक प्राप्त किए। तो शेष विद्यार्थियों, मान लीजिए कि टोटल विद्यार्थियों का, देखिए ये शॉर्टकट ही थोड़ा बेहतर तरीके से बताए, मान लीजिए कि टोटल 100 विद्यार्थी है, ठीक है, समझो इस चीज को। या फिर सौ भी मानने का जरूरत नहीं है, शॉर्ट एकदम छोटा प्रोसेस बताए, एकदम छोटा। किताब में क्या बताया हुआ है मुझे नहीं उससे मतलब है। अगर मैं किताब से ही बता दूं, सारा उतार दूं, तो फिर मुझे क्यों आप लोग देखोगे, फिर तो किताब ही बेटर है। नहीं तो क्योंकि ये सारी किताबें मैं बुक से सॉल्व कर रहा हूँ, आर एस अग्रवाल थर्ड राइटर जो सबसे लेटेस्ट वर्जन 2023 का है उसका सॉल्व करा रहा हूँ। ठीक है, तो किताबी भाषा और हमारे में जमीन आसमान का अंतर होना चाहिए। तो हम अपना कुछ कॉन्सेप्ट देते, कुछ तरीका सीखो पहले। कह रहे एक परीक्षा में पूरी कक्षा के औसत अंक 80 है, लड़का का दस प्रतिशत विद्यार्थियों ने पंचानवे अंक प्राप्त किए और 20 प्रतिशत विद्यार्थियों ने 90 अंक प्राप्त किए। शेष विद्यार्थियों का औसत हम अपने मन से मान लिए। चाहो तो आप 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100 कुछ भी, ज्यादातर लोग 100 मानते हैं। हम सोचे क्यों ना सर एकदम शॉर्ट वे में इसको सॉल्व करें, तो हमने मान लिया कि भाई टोटल विद्यार्थियों की संख्या 10 है। कहिएगा ये क्या है, बिल्कुल मानकर तो देखिए एक बार, हमारे हमारे बताए गए मार्गदर्शन पे चलकर तो देखिए, ठीक है, राह बिल्कुल आसान हो जाएगा। हम क्यों एक्स माने, फालतू में कैलकुलेशन लंबा चल जाएगा। हम क्यों 100 माने, फालतू में क्वेश्चन लंबा चल जाएगा। हम टोटल विद्यार्थियों की संख्या 10 मान लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। अब देखिएगा, कह रहा है कि एक परीक्षा में पूरी कक्षा के औसत अंक 80 थे। मान लीजिए भाई 10 ही स्टूडेंट है, अब औसत का मतलब प्रत्येक होता है, प्रत्येक ने 80 80 नंबर लाया तो पूरी कक्षा में कितने अंक आए? यही 800 अंक के लिए मगजमारी हो रही है ना। इस 10 में से कह रहा है इनमें से 10 प्रतिशत विद्यार्थियों ने पंचानवे। अब देखो भाई स्टूडेंट तो 10 ही था, अब 10 का 10 परसेंट निकालोगे तो एक स्टूडेंट आएगा। कह रहा है अगर 100 मानते तो 100 का 10 परसेंट दस आता है, लेकिन हम 10 का 10 परसेंट निकाले तो 10 गुने दस बटे सौ, डबल जीरो से डबल जीरो कट के आया, यानी एक। यानी कह रहा है कि इनमें से 10 प्रतिशत विद्यार्थी, यानी 10 का, ठीक है, यहां देखो एकदम चीजों को अच्छे से समझिए, 10 का, क्योंकि 10 ही विद्यार्थी थे ना, 10 प्रतिशत यानी यानी एक स्टूडेंट ने कितना नंबर लाया, पंचानवे। देखो जी, ठीक है, फिर कह रहा है तथा 20 प्रतिशत विद्यार्थियों ने, तो 10 का, क्योंकि 10 ही स्टूडेंट है ना, 10 का 20 प्रतिशत तो निकाल कर देखिएगा, 10 का 20 परसेंट दो स्टूडेंट आएगा। दो स्टूडेंट का औसतन कितना है, 90 है ना, तो देखो पंचानवे गुने एक ही स्टूडेंट था तो पंचानवे हो गया, ये 90 गुने दो है तो 180 हो गया। ठीक है, सवाल क्या कह रहा है, शेष विद्यार्थियों का औसत पर देखिए, शेष विद्यार्थी बचा कितना, कहेंगे सर शेष विद्यार्थी बचा, ये एकदम शॉर्टकट चल रहे हैं, यहाँ दस में इधर एक था इधर दो था, तो दो एक तीन को निकल गया, शेष विद्यार्थी बचा साठ, और शेष अंक देखो कितना बचा, ये भी क्लियर कर देते हैं। टोटल आठ सौ अंक आया था ना दस स्टूडेंट का, उसमें से एक गो लाया पंचानवे और दो गो लाया नब्बे नब्बे यानी एक सौ अस्सी, तो आठ सौ में, ठीक है, नौ तिया सत्ताईस, दो सौ पचहत्तर घटा दीजिए, ठीक है, तो आपको आ जाएगा पाँच सौ पच्चीस, ठीक है, पाँच सौ पच्चीस आया। तो आपको चाहिए शेष विद्यार्थियों का औसत, यानी शेष औसत की बात करें तो औसत बराबर संख्याओं का योग्य अब बटे कुल संख्या, सत सते उनचास और सात पचे पैंतीस। देखो जी शेष विद्यार्थियों का औसत प्राप्तांक पचहत्तर। आप एक्स करके बनाओ, आप सौ मान के बनाओ, बनेगा सबका उत्तर पचहत्तर ही आएगा, लेकिन मिलाकर देख लेना कि हम जो आपको बताए हैं और आप जो किताबी भाषा यूज करते हैं उसमें क्या बहुत कुछ अंतर दिख रहा है या नहीं। यानी शेष विद्या जिसको एक बार में समझ में नहीं आया, हम उनसे अनुरोध करेंगे वीडियो की स्पीड थोड़ी स्लो कर दो। जैसे आप बढ़ा बढ़ा के स्पीड में देखते हो ना मुझे, ठीक है, मतलब समझ रखा है भाई सर एकदम भाग रहे हैं स्पीड में, टू पॉइंट जीरो पर बच्चे देखते हैं रिकॉर्डेड वीडियो, ठीक है। अब सोचो हमें कितनी परेशानी होती होगी जब इतने में इतना पसीना आ रहा है, आप लोग मुझे टू पॉइंट दो पे दौड़ाते हो, नहीं मतलब जो वीडियो दो घंटे एक घंटे की वो तीस मिनट में आप लोग देख लेते हो, चालीस मिनट में देख लेते हो, सोचो वहां पे हमें कितनी थकावट होती होगी। थोड़ा हमें स्लो करके देखो और मजा आएगा, <laughs> ठीक है। चलो क्लियर होगा, टेंशन की बात नहीं है, बने रहिए बस हमारे साथ। एक परीक्षा में पैंतीस प्रतिशत विद्यार्थी उत्तीर्ण हुए और चार सौ पचपन गुने। देखो जी कुल विद्यार्थियों की संख्या सौ प्रतिशत, पास और फेल का पहले प्रतिशत लिखिए। कह रहे एक परीक्षा में पैंतीस प्रतिशत विद्यार्थी पास हुआ, तो पैंतीस परसेंट पास हुआ होगा तो पैंसठ परसेंट फेल हुआ होगा ऑब्वियसली। कह रहे चार सौ पचपन अनुत्तीर्ण हो गया। देखो जी चार सौ पचपन गो फेल हो गया प्रतिशत में पैंसठ परसेंट, फेल का तुलना फेल से। कुल विद्यार्थी पूछ रहा है तो कोई भी चीज सौ परसेंट होता है, ठीक है। छह सते बयालीस, सात बार में कट जाएगा, सात पचे पैंतीस, छह सात गुने सौ, सर जी कुल विद्यार्थियों की संख्या सेवन हंड्रेड आपके स्क्रीन के ऊपर बी नंबर ऑप्शन, ठीक है। ये फुल्ली आर एस अग्रवाल का ट्रिकली सॉल्यूशन है, एकदम गणित को मक्खन मानेंगे। और हाँ, किताब खरीदने की आपकी आपको जरूरत नहीं है, आपके कोर्स के अंदर आपका हम पीपीटी ऐड करवा देंगे, परेशान मत होइए। हम, मैंने जब बोल दिया है करवा देंगे तो इंतजार कर लीजिए, जैसे ही ये चैप्टर खत्म होता है उसके बाद पीपीटी हम डलवा देंगे। मतलब जिस चैप्टर का हम सॉल्यूशन खत्म करेंगे आपके कोर्स के अंदर उसका पीपीटी आपको तुरंत खत्म होने के बाद, बीच में नहीं, जब तक चैप्टर पूरा खत्म नहीं होगा तब तक नहीं, फिर आप पीपीटी डलवा देंगे। चार पांच किताबें क्यों खरीदेंगे भाई, हाँ?
क्यों ज़्यादा खर्च करना जब हम आपको आपके कोर्स के अंदर दे रहे हैं सुविधा, तो उसका लाभ उठाइएगा। चलिए इसको एक बार बना के देखिए। देखो ये थोड़ा सा कंफ्यूजन वाला क्वेश्चन है, है कुछ नहीं, डराता है ये बिल्कुल सिंघम की तरह, लेकिन डरने का नहीं, ठीक है। हाँ, एकदम बाजीराव मस्तानी की तरह इसको सॉल्व सॉल्व करने का। कह रहे हैं एक परीक्षा में कुल परीक्षार्थियों का साढ़े सैंतीस प्रतिशत लड़कियां थी तथा कुल साढ़े बासठ प्रतिशत लड़का तथा पचहत्तर प्रतिशत लड़के उत्तीर्ण हुए और तीन सौ बयालीस लड़कियां अनुत्तीर्ण हुई। बहुत बढ़िया, कितने लड़के अनुत्तीर्ण हुए? एक परीक्षा में कुल विद्यार्थियों का साढ़े सैंतीस प्रतिशत लड़कियां थी और कुल साढ़े बारह बासठ प्रतिशत लड़के थे। देखो जी, कुल विद्यार्थियों की संख्या की अगर बात करें तो कुल विद्यार्थियों की संख्या होगा सौ प्रतिशत। इसमें से अगर बात करें तो आपको दिया हुआ भी है कि साढ़े सैंतीस प्रतिशत लड़कियां थी और कॉमा लगा के दे देते हैं कि साढ़े बासठ प्रतिशत लड़के थे। बात एकदम क्लियर हुआ। अब कह रहा है कि लड़कियां तथा पचहत्तर प्रतिशत लड़के उत्तीर्ण हुए, ठीक है, पचहत्तर प्रतिशत लड़के उत्तीर्ण हुए और तीन सौ बयालीस लड़कियां अनुत्तीर्ण हुई। अच्छा, कितने लड़के, एक बार मुझे क्वेश्चन थोड़ा सा देखने दीजिएगा, ठीक है ना। देखिए सॉल्व करना कोई बहुत बड़ी बात नहीं, पहले एक बार लैंग्वेज में देख तो लूँ कि है ये क्या, क्या है भाई, कौन सा ये तुर्रम खान है। क्वेश्चन नंबर 78, हो सकता है टाइपिंग हमारी टीम ने मिस्टेक किया होगा थोड़ा बहुत, अगर नहीं किया तो बिल्कुल इसको सॉल्व करके देंगे हम आपके सामने। 78 आ जाओ भाई हमारे सामने। हाँ ओके, हम्म, लड़कियां कितनी है भाई? अच्छा तो लड़के हो गए, ओके, अनुत्तीर्ण लड़कियां हो गई। कितने लड़के अनुत्तीर्ण हुए? थोड़ा सा लैंग्वेज इशू है, हम्म, थोड़ा सा देखना पड़ेगा मुझे टॉपिक। कह रहे एक परीक्षा में कुल विद्यार्थियों का साढ़े सैंतीस प्रतिशत लड़कियां थी, चलो ठीक है, बाकी सब लड़के होंगे। साढ़े बासठ प्रतिशत लड़के तथा पचहत्तर प्रतिशत लड़के उत्तीर्ण हुए, यही क्वेश्चन कह रहे हैं ना। तो हमारे पास क्वेश्चन भी अवेलेबल नहीं है ये वाला। आ, एक सेकेंड, मैं ये वाला बुक देखता हूँ जो हमारे पास पुरानी वाली बुक थी, हो सकता है उसी से रिलेटेड हो, क्योंकि आर एस अग्रवाल नई बुक जो है अभी हमारे पास अभी यहाँ पे स्टूडियो में अवेलेबल नहीं है, ठीक है।
तो हो सकता है टाइपिंग कुछ मिस्टेक हुआ होगा किसी लड़के के थ्रू। हम्म हम्म क्वेश्चन नंबर कितना है? सेवेंटी एट, लग तो रहा है बिल्कुल वही क्वेश्चन है। हाँ, एक परीक्षा में कुल विद्यार्थियों के साढ़े सैंतीस प्रतिशत लड़कियां तथा बासठ पर, अच्छा हाँ जी हाँ जी, यहाँ देखो मिस्टेक हुआ है टाइपिंग, मुझे लगा था, ठीक है। देखो एक परीक्षा में कुल विद्यार्थियों का साढ़े सैंतीस प्रतिशत लड़कियां होगी तो बाकी साढ़े बासठ परसेंट लड़के होंगे। यहां पर कह रहा है कि साढ़े बासठ प्रतिशत लड़कियां, ये यहां पर फुल स्टॉप दे दो भाई, यहां पे मुझे लैंग्वेज इशू लगा था। कुल साढ़े बासठ प्रतिशत लड़कियां तथा पचहत्तर प्रतिशत लड़के उत्तीर्ण हुए, ठीक है। तो देखो सिंपल सी बात है, और लड़ तीन सौ बयालीस लड़कियां अनुत्तीर्ण हो गई। सोचो पहले लड़कियां कितनी, साढ़े बासठ प्रतिशत लड़कियां तथा पचहत्तर प्रतिशत लड़के उत्तीर्ण हुए। पहले अगर अनुत्तीर्ण की प्रतिशतता की बात करें, ठीक है ना, तो लड़कियों में साढ़े बासठ परसेंट और लड़कों में पचहत्तर परसेंट उत्तीर्ण हुआ। तो देखो अनुत्तीर्ण की अगर बात करें तो सौ में साढ़े बासठ घटा दो, यानी लड़कियां साढ़े सैंतीस परसेंट फेल हो गई और लड़का पच्चीस परसेंट फेल हो गया, क्योंकि लड़के सॉरी पचहत्तर परसेंट उत्तीर्ण होने का मतलब पच्चीस परसेंट फेल हो गया, साढ़े बासठ परसेंट उत्तीर्ण होने का मतलब है कि साढ़े सैंतीस परसेंट फेल हो गई होगी, ठीक है। अब कह रहा है यदि तीन सौ बयालीस लड़कियां अनुत्तीर्ण हुई, देखो जी, तो पहले लड़कियां थी कितनी, तो ये गर्ल्स है और ये बॉयज है। कह रहा है कि तीन सौ बयालीस, इसको अगर पॉइंट को हटा दिया जाए तो ये बटा में हजार आ जाएगा, इसको भी पॉइंट हटा देंगे तो बटा में एक हजार आएगा। एक हजार क्यों आएगा? क्योंकि प्रतिशत हटाएंगे तब बटा में सौ, अब पॉइंट हटाएंगे तो एक बार बटा में जीरो। पच्चीस से कम पच्चीस, पच्चीस पच्चीस बारह, ये पंद्रह बार में और ये पच्चीस चक सौ चालीस बार में, ये पच्चीस बार में और ये चालीस बार में, तो ये पाँच तिया पंद्रह, पाँच पचे पन्नी अठी चालीस, ठीक है, और ये पाँच पचे पच्चीस, पन्नी अठी चालीस, यानी लड़कियां थी भाई three x by eight, x हमने अपने मन से माना, ये जो सौ विद्यार्थी था इसको हमने एक्स मान लिया, ये हो गया five x by eight. X कहाँ से लेकर आए सर? अपने मन से, क्योंकि हमने कुल विद्यार्थियों की संख्या सौ भी माना और ब्रैकेट में एक्स रख दिया, मतलब जो सक्सेसफुल हो जाए, तो हमने कैलकुलेट किया, ठीक है। या फिर देखो इस एरिया को कहो तो शॉर्टकट में मैं कर देता हूं। मान लो कुल विद्यार्थियों की संख्या एक्स थी, लड़कियां कितनी थी, साढ़े सैंतीस परसेंट, तो एक्स का साढ़े सैंतीस परसेंट यानी सैंतीस दूनी चौहत्तर, एक पचहत्तर बटे दो, अब प्रतिशत हटाएंगे तो बटा में सौ। लड़के कितने थे कुल विद्यार्थियों का, जब साढ़े सैंतीस परसेंट लड़की है तो बाकी सब लड़का ही होगा ना, साढ़े बासठ परसेंट, साढ़े बासठ को कैलकुलेट करोगे तो एक सौ पच्चीस बटे दो, अब प्रतिशत हटाएंगे तो बटा में सौ, पच्चीस तिया पचहत्तर, पच्चीस चक सौ, पच्चीस पच्चीस एक सौ पच्चीस, पच्चीस चक सौ, यानी थ्री एक्स बाई एट लड़कियां थी और फाइव एक्स बाई एट लड़के थे। ये शॉर्टकट तरीका है भाई। अब लड़कियों में साढ़े बासठ परसेंट और लड़कों में पचहत्तर परसेंट फेल हुआ, पास हुआ सॉरी, तो फेल साढ़े बासठ पास हो गया तो साढ़े सैंतीस फेल हो गया, पचहत्तर पास हो गया तो पच्चीस फेल हो गया। कह रहे तीन सौ बयालीस लड़कियां फेल हुई, लड़कियों की संख्या कितनी थी? ये लड़की थी गर्ल्स और ये बॉयज, तो लड़कियां थी सर थ्री एक्स बाई एट और इसका आ, कितना परसेंट फेल हुई? साढ़े ये भी गर्ल्स है और ये बॉयज है, तो थ्री एक्स बाई एट का साढ़े सैंतीस परसेंट लड़कियां फेल हुई और उसकी संख्या तीन सौ बयालीस है। साढ़े सैंतीस प्रतिशत हटाएंगे, बटा में सौ, पॉइंट हटाएंगे, एक गो जीरो, और इसका वैल्यू जो है कितने के बराबर है? करें तीन सौ बयालीस लड़कियां फेल हुई, तो पहले हमने लड़कियों की संख्या ढूंढा, हमें लड़कियां मिली थ्री एक्स बाई एट, इसका कितना परसेंट फेल हुई? साढ़े बासठ पास होगी तो साढ़े सैंतीस फेल हुई होगी ना, तो थ्री एक्स बाई एट का साढ़े सैंतीस परसेंट और इसकी वैल्यू तीन सौ बयालीस। एक्स का मान चाहिए पच्चीस एकम पच्चीस, पच्चीस पच्चीस एक सौ पच्चीस, ये चालीस बार में, पाँच तिया पंद्रह और ये आठ बार में, तो आपको यहाँ से मिला तीन से काट दो एक सौ चौदह, फिर तीन से काट दो, तीन तिया नौ, दो आठ तीन आठ चौबीस, अड़तीस, तो x बटे चौसठ बराबर अड़तीस, क्योंकि अठी अठी चौसठ हो जाएगा ना, तो x बराबर भाई चौसठ गुने अड़तीस कर दो, ये आपका आंसर होगा। आठ चक बत्तीस के दो हाथ में रहा तीन, और आठ चक बत्तीस के दो हाथ में आठ चक अड़तालीस, तीन इक्यावन, चार तिया बारह, छः तिया अठारह और एक उन्नीस, दो तीन चार, चौबीस सौ बत्तीस है। कहीं मिस्टेक हो गया क्या? तो कितने लड़के अनुत्तीर्ण, ओहो ठीक तो है भाई, लड़कियों की संख्या कितनी आई? चौबीस सौ बत्तीस, और ये चौबीस सौ बत्तीस किसका आया? कुल विद्यार्थी आया ना जी, एक्स का मान आया, एक्स का मान कितना आया? चौबीस सौ बत्तीस। हमें लगा मिस्टेक हो गया। अब सवाल कह रहा है कि आ, तो कितने लड़के अनुत्तीर्ण हुआ? देखो जी पचहत्तर परसेंट लड़का पास हुआ तो फेल कई होगा, पच्चीस परसेंट हुआ होगा ना, तो चौबीस बत्तीस का पच्चीस परसेंट निकालेंगे तो पच्चीस बटे सौ, चार बार में छः सौ आठ है ऑप्शन में, नहीं यहाँ पर भी मिस्टेक है, मिस्टेक तो नहीं होना चाहिए, एक बार और मैं ट्राई करने की कोशिश करता हूँ, आप हमें समय दीजिए, ठीक है, एक बेहतर सॉल्यूशन आपको देंगे और बहुत अच्छा सॉल्यूशन देंगे, ठीक है, समझिए इस चीज़ को भाई। ये लड़कियों की संख्या हो गई, ये लड़कों की संख्या हो गई, टोटल विद्यार्थी में से, ठीक है, बासठ परसेंट लड़के तथा पचहत्तर परसेंट, बासठ, साढ़े बासठ परसेंट लड़की और पचहत्तर परसेंट लड़के उत्तीर्ण हुए, पास हुए। तो आप फैल का डाटा देख लो, ठीक है, अब यहां से फैल का डाटा लिख लो सीधे सीधे बात।
बार साढ़े बासठ पास होने का मतलब है कि सर साढ़े सैंतीस फैल हुई होगी, पचहत्तर पास होने का मतलब है कि पच्चीस फैल हुई होगी। अब देखो कह रहा है कि लड़कियों का यदि तीन सौ बयालीस लड़कियां अनुत्तीर्ण हुई तो लड़कियां कितनी थी, थ्री एक्स बाई एट, ये लड़कियों की संख्या है ना, थ्री एक्स बाई एट, और थ्री एक्स बाई एट का आ, कितना फैल हुई, सैंतीस दशमलव पाँच प्रतिशत बराबर तीन सौ बयालीस। इस पॉइंट को हटाएंगे बटा में दस और ये प्रतिशत हटाएंगे बटा में जीरो, ठीक है। यहाँ से काटिए पच्चीस एकम पच्चीस, पंद्रह बार में, और ये चालीस बार में, तो पाँच तिया पंद्रह, पन्नी अठी चालीस, आठ बार में ये आएगा। फिर ये काट दीजिए एक सौ चौदह बार में, फिर यहाँ से काट दीजिए तीन तिया नौ, अड़तीस बार में। तो हमें x की वैल्यू चाहिए, तो अठी अठी चौंसठ उधर गुना में होगा, तो चौंसठ गुने अड़तीस की अगर बात करें तो आठ चक बत्तीस के दो हाथ में रहा तीन, आठ छक अड़तालीस, तीन इक्यावन, चार तिया बारह, छः तिया अठारह और एक उन्नीस, दो तीन चार दो, ठीक तो है, टू फोर थ्री टू, चौबीस सौ बत्तीस। अब कह रहा है कि भाई ये तो कुल विद्यार्थियों की संख्या आया, अब इसमें से कितने लड़के अनुत्तीर्ण हुए, तो देखो जी चौबीस सौ बत्तीस तो कुल विद्यार्थी हैं। पहले इस, ओहो हमें उत्तीर्ण लड़कों की संख्या चाहिए ना, पास बॉयज, तो पहले ये तो कुल विद्यार्थी हो गया चौबीस सौ बत्तीस, हमें यहाँ पे और कुछ करना चाहिए था। इसका लड़का कितना परसेंट है सर, आ, लड़का कितना है, देखिए इसका पहले तो इसमें से लड़का कितना है सर, इसमें से तो लड़का फाइव एक्स बाई एट है। पहले आप लड़कों की संख्या निकाल लीजिए, लड़कों की संख्या अगर ज्ञात करें, क्योंकि हमको पास स्टूडेंट नहीं चाहिए, बॉयज पास लड़के चाहिए, कितने लड़के, तो फाइव एक्स बाई एट लड़के हैं, यानी पांच गुने एक्स की वैल्यू कितना आया चौबीस बत्तीस। बहुत लंबा चल गया ये क्वेश्चन, आठ तिया चौबीस और आठ चक बत्तीस, तो पांच चक बीस और पांच तिया पंद्रह। देखो जी लड़का तो इतना ही है पंद्रह सौ बीस। अब इस पंद्रह सौ बीस में पचहत्तर परसेंट पास हो गया तो पच्चीस परसेंट फेल हुआ होगा, तो पच्चीस बटे सौ, चार बार में चार तिया बारह, चार अठी बत्तीस, तीन सौ अस्सी। हमें थोड़ा सा समय तो लगा, लेकिन हम अपनी मंजिल की ओर पहुंच ही गए। तीन सौ हमने मिस्टेक कर दिया था यहाँ पे, यहाँ तक हम बिल्कुल आ चुके थे पहले भी, लेकिन कोई बात नहीं, एक बार हो सकता है कि आपको दोबारा रिवीजन भी हो गया होगा और आप चीजों को अच्छे से समझ भी गए होंगे, नहीं तो थोड़ा सा लेवल बढ़ा, लेकिन कोई बात नहीं। मांझी द माउंटेन मैन बने, तोड़ दिए और छोड़े भी नहीं, बिल्कुल अच्छे ढंग से क्लियर किया हमने।
आपको लेवल थोड़ा हाई दिख रहा होगा, इन्हीं लेवल्स को जब तक आप पार नहीं करोगे ना तब तक आ, सरकारी नौकरी आपके कदम नहीं चूमेगी। एकदम उसको नतमस्तक कर देना है, ठीक है। और जब आप किसी भी क्षेत्र में जाएं तो आप एक बार याद जरूर करिएगा कि भाई ये यहां तक पहुंचने में हमने तो मेहनत की, मतलब आपने तो मेहनत की होगी, लेकिन ये करवाने वाला कौन था, ठीक है, मार्गदर्शक। ओके, चलो थोड़ा समय लगा उस क्वेश्चन के लिए, लेकिन कोई बात नहीं, ठीक है। वो कहा गया है ना कि देर आए दुरुस्त आए, नहीं देर आए दुरुस्त आए, ठीक है। सवाल एक और हमारे स्क्रीन पर, एक परीक्षा में सफलता के लिए 33% अंक चाहिए, एक लड़का 125 अंक प्राप्त किया और वो 40 अंक से फेल हो गया। यानी देखो उसको पास होने के लिए चाहिए कितना था, वो कह रहा है कि 125 लाए फिर भी 40 अंक से फेल हो गए, यानी उसको पास होने के लिए चाहिए था 165, अब प्रतिशत में पास होने के लिए चाहिए था 133%, यानी पास का तुलना पास से, पास का तुलना पास से, तो सवाल करा है कुल पूर्णांक, ठीक है, कुल पूर्णांक यानी टोटल परीक्षा कितने नंबरों की थी, तो कोई भी पूर्णांक 100% का होता है, पांच बार में कटेगा, 500 अंक की परीक्षा थी। चलो भाई, जो कसर पिछले क्वेश्चन में छूटा था यहाँ पर तुरंत कर दिया हमने सॉल्व। नहीं, सब लोग कहिए कि जी सर बिल्कुल समझ में आ रहा है। ये सेशन बहुत ही शानदार बनाना है, बहुत ही बेहतर बनाना है, गणित को नतमस्तक करना है और एकदम मक्खन बनाना है, ताकि कोई भी एग्जाम में जाए तो एकदम मांझी द माउंटेन मैन बन के जाके एकदम लड़ जाए उससे, ठीक है, कि भाई तुमको आज तोड़ेंगे तभी तुमको छोड़ेंगे, और तोड़ दिए तो वो भी भरोसा नहीं कि छोड़ेंगे कि घर लेकर जाएंगे तुमको। चलो सवाल, एक परीक्षा में 1100 लड़का और 700 लड़की बैठे, 42% लड़का और 30% लड़की उत्तीर्ण हुई, कितने प्रतिशत छात्र अनुत्तीर्ण? पहले आप देख लीजिए कि कितना स्टूडेंट फेल हुआ, अनुत्तीर्ण मतलब फेल हुआ। 1100 लड़का था भाई, 1100 का 42% लड़का पास हुआ, यानी अंठावन परसेंट फेल हुआ होगा, प्लस लड़की 700 थी और 30% उत्तीर्ण हुई, यानी 70% फेल हो गई होगी। बस कुछ नहीं, प्रतिशत हटाएंगे, बटा में 100 कर दीजिए, डबल जीरो से डबल जीरो, डबल जीरो से डबल जीरो, अंठावन गुने ग्यारह, अंठावन दहे के पाँच सौ अस्सी, अंठावन दहे के पाँच सौ अस्सी, और उसमें एक बार और अंठावन से गुना करिएगा तो हमको लगता है कि 538 हो जाएगा, मतलब अंठावन जोड़िएगा, क्योंकि अंठावन दहे के पाँच सौ अस्सी और फिर अंठावन जोड़िएगा तो 20 इधर जुटेगा 38, यानी आपको जुटकर आया 538 प्लस सात सते उनचास चार सौ नब्बे, तो आप ऐसा करिए पाँच पाँच एक हजार अड़तीस, हमें दस घटा दीजिए दस सौ अट्ठाईस। देखो जी फेल स्टूडेंट है दस सौ अट्ठाईस, कहेंगे दस सौ अट्ठाईस स्टूडेंट फेल हुआ, कितना में, ग्यारह प्लस सात सौ अट्ठारह सौ में। आपको पूछ रहा है कि भाई प्रतिशत फेल कितना हुआ होगा, प्रतिशत में कितने प्रतिशत छात्र अनुत्तीर्ण यानी फेल हुए, तो कोई भी चीज प्रतिशत में निकालना हो तो प्रतिशत में निकालना हो तो बिल्कुल डबल जीरो से डबल जीरो, अट्ठारह पचे नब्बे, ठीक है, या फिर नौ से काट दो, नौ दूनी अट्ठारह, नौ एक कम नौ, कटेगा तो नहीं हमें लगता है बिल्कुल पूरा पूरा, चलो कोई बात नहीं। प्रतिशत में फैल चाहिए तो ऐसे निकाल लो कि सर दस सौ अट्ठाईस को फैल हुआ अट्ठारह सौ में, क्योंकि टोटल ग्यारह सात अठारह सौ में, प्रतिशत का मतलब सौ परसेंट डबल जीरो से डबल जीरो, दो से काट लो नौ बार में पाँच सौ चौदह, ठीक है, तो पाँच सौ चौदह बटे नौ करेंगे तो नौ नौ पचे पैंतालीस, नौ पचे पैंतालीस, छः जीरो नौ सत्ती तिरसठ, संतावन पूर्णांक एक बटे नौ प्रतिशत। देखो है ऑप्शन में कहीं, अच्छा मिस्टेक कहीं हुआ है क्या, पाँच सौ चौदह ही होगा ना बटे नौ, तो नौ पचे पैंतालीस पाँच बार में, नौ छक चौवन, नौ सत्ती तिरसठ, ठीक तो है, संतावन पूर्ण संतावन पूर्णांक एक बटे नौ होना चाहिए। ये देख लो सही हुआ है ना, ग्यारह सौ लड़कों में बयालीस परसेंट तथा तीस परसेंट, सत्तर अंठावन गुने ग्यारह, ओहो ये बार बार आज मिस्टेक हो रहा है, अंठावन गुने ग्यारह छः सौ अड़तीस होगा ना, अब प्लस चार सौ नब्बे, देखो यहाँ मिस्टेक हो गया, तो छः पाँच ग्यारह सौ अड़तीस तो ग्यारह सौ अट्ठाईस होगा, ठीक है। प्रतिशत में फैल पूछ रहा है, यही दिक्कत है ना, छोटी छोटी मिस्टेक्स, छोटे छोटे मिस्टेक्स जो है। कहेंगे सर ग्यारह सौ अट्ठाईस को फैल हुआ, टोटल ग्यारह सात अठारह सौ में, अब प्रतिशत का मतलब सौ परसेंट, तो डबल जीरो से डबल जीरो, नौ दूनी अठारह, नौ एक कम नौ, नौ दूनी, फिर से नहीं कटेगा नहीं, खैर कोई बात नहीं, दो से काटिए नौ बार में, पाँच बार में, छः बार में, चार बार में, तीन से काटिए तीन तिया नौ, अठारह तिया चौवन और आठ तिया चौबीस, एक सौ अट्ठासी बटे तीन, ये होना चाहिए आपका उत्तर। तो एक सौ अट्ठासी बटे तीन को करेंगे तो बासठ पूर्णांक दो बटे तीन प्रतिशत। गणित एकदम मक्खन हो गया भाई, एकदम छोटा सा एक मिस्टेक देखिए उत्तर में कितनी परेशानियां ला दिया ये।
यहां तक क्लियर है माय डियर स्टूडेंट? सभी कहेंगे जी सर बिल्कुल समझ पा रहे हैं एकदम अच्छे से। क्लियर है? 80 प्रश्न हम लोग सॉल्व कर चुके हैं। आर एस अग्रवाल थर्ड राइटर की किताब है और बहुत फेमस बुक है, ये बताने की ज़रूरत बिल्कुल नहीं है और आप अच्छे से सीख पा रहे हैं, ये बहुत बड़ी बात है हमारे लिए। 80 क्वेश्चन हम सॉल्व कर चुके हैं और अब हम अगले अगले क्वेश्चन की बात करें, ठीक है। देखिए क्वेश्चन नंबर 81, दो विद्यार्थी एक परीक्षा में बैठे, एक ने इनमें से एक विद्यार्थी ने दूसरे से 9 अंक अधिक प्राप्त किया। मान लीजिए कि भाई पहला लाया होगा x अंक तो दूसरा लाया होगा x प्लस नाइन, कोई भी एक दूसरे से 9 अंक अधिक लाया। दो विद्यार्थी एक परीक्षा में बैठे, इसमें से एक ने दूसरे से 9 अंक अधिक प्राप्त किया। इनके प्राप्तांक दोनों दोनों के कुल प्राप्तांकों का छप्पन प्रतिशत है। कह रहे इसके प्राप्तांक देखो ऐसे लाया होगा कि आ, कह रहे एक विद्या दो विद्यार्थी परीक्षा में बैठे, इसमें से एक ने दूसरे से नौ अंक अधिक, तो मान लीजिए दूसरा लाया होगा x तो पहला लाया होगा नौ अंक अधिक यानी x प्लस नाइन। फिर कह रहा है इसके बारे में कि ये जो पहला है इसका जो प्राप्तांक है, देखिए यहाँ से, इसमें से एक विद्यार्थी ने दूसरे से नौ अधिक अधिक प्राप्त किए तथा इसके प्राप्तांक यानी जो सबसे लास्ट में जिसका चर्चा हुआ है इसका प्राप्तांक दोनों के प्राप्तांक के प्राप्तांकों के योग के छप्पन प्रतिशत के बराबर है। यानी एक लाया था यक्स और एक लाया था एक्स प्लस नाइन और इन दोनों के प्राप्तांक के योग्य का छप्पन प्रतिशत जो होगा वो इसके प्राप्तांक यानी पहले के प्राप्तांक के बराबर होगा। तो ये हो जाएगा टू एक्स प्लस नाइन गुने छप्पन बटे सौ बराबर एक्स प्लस नाइन, ठीक है। तो चौदह चक छप्पन, पच्चीस चक सौ, पच्चीस बार में तिरछा तिरछी गुना करिए, नहीं तो सॉरी हाँ ये भाग में इधर गुना में कर दीजिए, तो ये हो जाएगा चौदह दूनी अट्ठाईस एक्स प्लस चौदह नमा एक सौ छब्बीस बराबर पच्चीस एकम पच्चीस एक्स प्लस पच्चीस नमा दो सौ पच्चीस, ठीक है। अब इसको इधर लाइए, अट्ठाईस एक्स में पच्चीस एक्स घटाइए बराबर दो सौ पच्चीस माइनस एक सौ छब्बीस, ठीक है। तो अट्ठाईस में पच्चीस गया, थ्री एक्स बराबर हो जाएगा नाइन्टी नाइन, ठीक है। Then x is equal to ninety nine by three, आपका उत्तर होगा नहीं, एक आयत एक्स बराबर तैंतीस। तो कह रहा है उनके प्राप्तांक मतलब दोनों के प्राप्तांक चाहिए, तो दोनों के प्राप्तांक ऐसे थे, एक ने एक्स लाया था और एक ने एक्स प्लस नाइन लाया था। एक्स की वैल्यू तैंतीस आपका उत्तर हुआ, तैंतीस में नौ जोड़ेंगे, ठीक है, तैंतीस प्लस नौ करेंगे तो बयालीस, यानी एक उत्तर तैंतीस और एक उत्तर बयालीस है ऑप्शन में कहीं बयालीस तैंतीस, जी सी नंबर ऑप्शन। कैसा लगा ये क्वेश्चन का सॉल्यूशन? आई बात समझ में? मक्खन की तरह बिल्कुल कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ।
सब लोग कहिए जी सर बिल्कुल समझ में आ रहा है, बिल्कुल कॉन्सेप्ट एकदम क्लियर हो रहा है। सब लोग बोलिए आ रहा है समझ में, सबको क्लियर हो रहा है एकदम बिल्कुल, एक एक क्वेश्चन का डाउट आपको क्लियर हो रहा है। इस टाइप के क्वेश्चन हमारे नोटबुक में भी है, लेकिन यहाँ कुछ एक्स्ट्रा आपको रिवीजन करवा रहे हैं, ठीक है। तो ये आपके लिए बहुत ज़्यादा, जी हाँ, ये आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट होने वाला है। आई बात समझ में? आई बात समझ में? कहेंगे हाँ जी सर बिल्कुल समझ में आ रहा है। चलो देखो, ये आ, पास और फेल से रिलेटेड एक टॉपिक है जो बहुत ट्रेंडिंग टॉपिक है परसेंटेज का। उम्मीद है कि एकदम बेहतर कॉन्सेप्ट हम दे पाएँ। एक परीक्षा में एक विद्यार्थी ने 20% अंक प्राप्त किए और वह 30 अंकों से फेल हो गया। इसी परीक्षा में एक दूसरे विद्यार्थी ने 32% अंक प्राप्त किए और उसे उत्तीर्ण होने से 42 अंक अधिक मिले। तो उत्तीर्ण होने के लिए न्यूनतम प्रतिशत अंक, देखिए एक फॉर्मूला याद रखिएगा कि अंतर बराबर अंतर, ठीक है, अंतर बराबर अंतर भी कर सकते हैं या फिर आप ऐसे भी लिख सकते हैं अंतर बटे अंतर। तो समझिएगा ये अंतर बटे अंतर क्या है। एक कहिए कि एक स्टूडेंट कह रहा है एक परीक्षा में 20% अंक प्राप्त किया और 30 अंक से फेल हो गया। एक वो 20% लाया तो 30 नंबर से फेल हो गया। एक वो जो है आ, कितना लाया जी, दूसरे विद्यार्थी ने 32 अंक प्राप्त किए और उत्तीर्ण बत्तीस परसेंट होना चाहिए, माफी चाहेंगे, दूसरे विद्यार्थी ने 32% अंक प्राप्त किए और वो उत्तीर्णांक होने से बयालीस अंक अधिक लाया। मतलब एक, एक जो है वो 30 अंक कम लाया, फेल होने का मतलब 30 अंक कम लाया और एक 42 अंक ज्यादा लाया। तो आप क्या करिएगा कि अंतर में जो कम और ज्यादा रहे, ठीक है, ठीक है, तो इसमें एक रूल होता है कि आप अगर एक लड़का कम लाया दूसरा अधिक लाया तो जोड़ दीजिए अंक को, अगर दो, दोनों कम कम लाया तब घटा दीजिएगा और दोनों अधिक अधिक लाया तब भी घटा दीजिए। तो यहाँ एक अधिक लाया एक कम लाया, तो 30 अंक कम लाया और एक 42 अंक अधिक लाया, तो आप कर दीजिए 30 प्लस बयालीस, और इसका तुलना अंतर से, और अंतर में प्रतिशत का जो अंतर है वो हमेशा घटता है, चाहे कम लाए ज्यादा लाए ज्यादा लाए कम लाए, कोई फर्क नहीं पड़ता है। तो एक बत्तीस परसेंट और एक बीस परसेंट, तो 20 और 32 के बीच 12% का अंतर होता है। तो देखो बहुत ही सिंपल सा फंडा है कि 42 और 30 जोड़ेंगे तो आ गया 72, बहत्तर का तुलना कितने से? बारह परसेंट से। और सवाल करे उत्तीर्णांक के लिए न्यूनतम प्रतिशत अंक, यानी पास होने के लिए न्यूनतम। पहले आप ये निकाल लीजिए कि टोटल परीक्षा कितने अंकों की थी। यहाँ मैं साइड में लिख देता हूँ कि टोटल परीक्षा कितने अंकों की थी, तो अंतर का तुलना अंतर से, ठीक है, और टोटल पर परीक्षा सौ परसेंट से ज़्यादा करना ही पॉसिबल है, तो प्रतिशत से प्रतिशत छः गुने सौ। कहेंगे सर 600 अंक की परीक्षा थी, लेकिन क्या प्रश्न ये पूछ रहे कि परीक्षा कितने अंक की थी ना, कह रहे न्यूनतम प्रतिशत अंक कितना होगा। तो अब देखिएगा कि 600 अंक की परीक्षा थी, अब किसी स्टूडेंट को पास होने के लिए कितना चाहिए था? पास होने के लिए पहला स्टूडेंट कहा कि हमको 20 परसेंट अंक चाहिए, और फिर भी हम कई नंबर से 30 अंक से फेल हो गए, यानी 20 परसेंट के साथ साथ तीस अंक, तीस अंक। तो 600 अंकों की परीक्षा थी, टोटल का 20 परसेंट ना, तो आप पहले 600 का 20 परसेंट निकालेंगे, यानी बीस बटे सौ, और कहेंगे चलो 30 नंबर और दे दिए, तो यहाँ डबल जीरो से डबल जीरो एक सौ बीस प्लस तीस, यानी पा सॉरी एक सौ बीस प्लस तीस, यानी पास होने के लिए कितना अंक चाहिए? डेढ़। ये भी नहीं पूछ रहा है न्यूनतम अंक, न्यूनतम अंक भी नहीं पूछ रहा है, न्यूनतम प्राप्त न्यूनतम प्रतिशत अंक उत्तीर्ण होने के लिए, पास होने के लिए हमको ये पता चल गया कि डेढ़ सौ अंक चाहिए। अब इसको आप बताइए कि प्रतिशत में कै परसेंट चाहेंगे, तो कहेंगे सर डेढ़ सौ अंक चाहिए पास होने के लिए, ठीक है, पास प्रतिशत की बात करें, कहेंगे सर डेढ़ सौ अंक चाहिए कितने में? छह सौ में, और कोई भी चीज प्रतिशत में चाहिए तो सौ प्रतिशत से गुना, पंद्रह चक साठ, पच्चीस चक सौ, यानी अगर वो लड़का सिर्फ पच्चीस परसेंट अंक ला देता तो पास हो जाता। ये ए नंबर ऑप्शन। लेवल देखिए, तरीका देखिए, और किताब को उलटकर भी देख लीजिएगा, सारा जो डाउट है वो क्लियर हो जाएगा, ठीक है। तो ये प्रतिशत का एक नया मोड़ ले चुका है, एक लेवल जो होना चाहिए परसेंटेज का वो आपको दिख रहा है बिल्कुल कॉन्सेप्ट के साथ। यहां तक क्लियर है सभी स्टूडेंट? एक बार कहेंगे, कहिए कि जी सर बिल्कुल यहां तक क्लियर है, ठीक है, और हम बिल्कुल कॉन्सेप्ट के साथ आपको क्लियर करेंगे। आ रहा है समझ में? यस या नो में सब लोग जवाब दीजिए, क्लियर है? ठीक है। अगर न्यूनतम अंक बोलता तब तो डेढ़ सौ पे छोड़ देते हैं, अगर कुल पूर्णांक बोलता तब तो 600 पे छोड़ देते हैं, लेकिन देखो घींचा कहाँ, तीसरा स्टेप लेकर गया, तब ये फाइनल उत्तर किया कि चलो इतना आंसर होगा। चलिए।
तेल के मूल्य में 25% वृद्धि होने के कारण एक गृहिणी को इसकी खपत में कितने परसेंट कमी करनी चाहिए ताकि खर्च ना बढ़े। सेम क्वेश्चन जो इकहत्तर नंबर शुरू किए थे। मान लीजिए कि सर जी तेल की कीमत थी 100% और अब बढ़ गया 25% तो हो गया 125, तो 100 वाला 125 हो गया, तो आप चाहते हैं कि जितना पहले खर्च हो उतना ही खर्च रहे, तो आप तेल की खपत कम करिएगा, तो 125 को कहाँ लेकर जाइएगा, 100 में लेकर जाइए, तो कितना कम करना पड़ना पड़ेगा, 25, 25% नहीं 25 कम करना पड़ेगा। लेकिन ये चीज प्रतिशत में पूछ रहा है तो कहेंगे सर 25 की कमी 100 में नहीं 125, क्योंकि कमी बड़े वालों में वृद्धि छोटे वालों में, तो 25 की कमी 125 में प्रतिशत का मतलब 100, 25 पचे 125, 20 पचे 100, यानी हमें फाइनली करना होगा 20% की कमी। कॉपी में नोट करिए, एकदम बेहतर कॉन्सेप्ट ये आपका है, ठीक है, इससे बढ़िया सॉल्यूशन पॉसिबल ही नहीं है। आगे बढ़े हम लोग जी, बहुत जल्द आपको ये चैप्टर कंप्लीट मिलेगा, बस बने रहिए हमारे साथ। चीनी के दामों में 16% गिरावट आने से एक गृह स्वामिनी को इसकी खपत में कितने प्रतिशत वृद्धि करनी होगी जिससे पूर्ण बजट अपरिवर्तित है। देखो जी, इस बार दाम घट गया, मान लो कि चीनी का रेट 100 था और 16% गिर गया, यानी हो गया 84। पहले 100% था, अब हो गया 84, तो 100 वाला 84 हो गया, तो कहिएगा ना चलो सस्ता हो गया, दाम कम गया और बहुत ज़्यादा खाओ। नहीं, जैसे देखो भाई अभी टमाटर बहुत महंगा है, अगर मान लो टमाटर लाने भी जाते होगे तो कितना लाते होगे, 200 ग्राम, 250 ग्राम, आधा किलो तो बहुत कम लेकर आते होंगे लोग। वही टमाटर जब 10 रुपये किलो हो तो 3-4 किलो ला के डाल दो सब्जी में, कौन बोलने वाला है। नहीं, तो वही कह रहा है कि चीनी के दामों में 16% की गिरावट, यानी पहले 100% था अब 84 हो गया। तो आप चाहते हैं आप कि एक गृह स्वामिनी को इसकी खपत में कितने परसेंट की वृद्धि करनी चाहिए ताकि जिससे पूर्ण बजट अप, मतलब जितना खर्चा पहले था उतना अभी भी हो। तो कहेंगे ना कि दाम घटिए गया मंगा लो, तो बताइए 100 वाला 84 हो गया तो बढ़ाने के लिए कितना वृद्धि करेंगे सर, 16, यानी हमें बढ़ाना होगा, देखिए डायरेक्ट 16 नहीं, 100 वाला 84 हो गया तो कितना बढ़ाएंगे 16, लेकिन हमें वृद्धि करना है कितना का, प्रतिशत में वृद्धि चाहिए, प्रतिशत वृद्धि बराबर वृद्धि गुने 100, और ये वृद्धि किस में, वृद्धि छोटे में, कमी बड़े में, तो छोटा 84 है तो चार चक सोलह, इक्कीस चक चौरासी, तो चार सौ बटे इक्कीस अगर कहीं पर ऑप्शन में है, हमको लगता है कि उन्नीस पूर्णांक एक बटे इक्कीस, ये आपका उत्तर हो। करके देख लीजिएगा, क्योंकि बटा में तो यही एक है और इक्कीस एक अभा नहीं, अभाज्य नहीं है, सॉरी, ठीक है। 7 से कटने वाली संख्या और 3 से कटने वाली संख्या, तो ये दोनों कहीं क्वेश्चन में दिख नहीं रहा है, तो हमने इसको बाई ऑप्शन मार दिया उत्तर। आई बात समझ में, कॉन्सेप्ट हुआ क्लियर? कहेंगे हाँ जी सर बिल्कुल क्लियर हो गया।
सब लोग एक बार देख लो, यहाँ तक कर लो कि नहीं बिल्कुल समझ में आ रहा है, फिर हम आगे बढ़ेंगे। हो गया, गणित एकदम मक्खन लग रहा है। <laughs> चलो एक और सवाल, क्वेश्चन नंबर 85 कह रहा है भाई चाय के दाम में साठ रुपए प्रति किलोग्राम, चाय के दाम साठ से पचहत्तर रुपए प्रति किलोग्राम हो जाता है, तो एक परिवार को इसकी खपत में कितनी प्रतिशत कमी। देखो भाई चाय जो साठ में मिलता था वो अब पचहत्तर में मिलने लगा, तो आप ही बताओ ना कि हमको अपने पूर्व स्थिति में खर्च को, हम चाहते हैं कि अब खर्चा कम हो, मतलब जितना खर्चा पहले हो उतना कम, उतना ही हो, तो कहेंगे ना कम यूज करिए। तो बताइए साठ वाला पचहत्तर हुआ तो वृद्धि कितना हुआ पंद्रह, तो हमको कमी कितना करना पड़ेगा पंद्रह। लेकिन हमें पूछ रहा है कि कितने प्रतिशत, ठीक है, खपत में कितने प्रतिशत की कमी करनी चाहिए ताकि पूर्व बजट प्रभावित ना, मतलब जितना खर्चा पहले होता था अभी उतना। तो प्रतिशत कमी बराबर कमी गुने सौ, और कमी हमेशा बड़ों में, तो बड़ा पचहत्तर है ना, तो पंद्रह पचे पचहत्तर, बीस पचे सौ। देखो भाई बीस परसेंट की कमी कर दोगे तो ठीक है, वरना लोचा हो जाएगा। आई बात समझ में? कहेंगे हाँ जी सर बिल्कुल क्लियर है, ठीक है। चलो आगे बढ़े। Okay next question, question number, तेल के मूल्य में बीस प्रतिशत वृद्धि होने पर एक व्यक्ति को इसकी खपत में कितनी परसेंट कर, ताकि बढ़े हुए खपत, खपत में कमी तथा पहले खपत, हाँ मैं भी कंफ्यूज हो गया। तेल के मूल्य में बीस परसेंट की वृद्धि होने पर एक व्यक्ति ने इसकी खपत इतनी कम कर दी कि इस मत पर खर्च ना बढ़े, तो खपत में कमी तथा पहले की खपत का, थोड़ा सा मैं बुक पढ़ लेता हूँ। तेल के मूल्य में बीस प्रतिशत वृद्धि होने पर एक व्यक्ति ने इसकी खपत इतनी कम कर दी कि इस मद में खर्च ना बढ़े, खपत में कमी तथा पहले की खपत का अनुपात ज्ञात करो। अच्छा थोड़ा सा लैंग्वेज देखना होगा कि क्या लिखा हुआ है। क्वेश्चन नंबर 86, आ जाओ भाई, क्या कह रहे हो तुम, जरा हम भी देखें। हम्म, तेल के मूल्य में 20% की वृद्धि होने से, देखो जी पहले तेल 100 था, अब हो गया 120, ठीक है, तो कितने की वृद्धि हुई? कहेंगे सर 20 की वृद्धि हुई, ठीक है। तो अब चाहते हैं कि पूर्व स्थिति जैसा ही हम कर दे ताकि वृद्धि खपत कम हो, तो हमें कितना का कमी करना पड़ेगा? कहेंगे सर 20 की कमी, और अगर प्रतिशत कमी की बात करें तो कमी गुने 100, और ये 20 की कमी किसमें करेंगे? 120 में, तो 20 छक 120, पचास बटे तीन, ठीक है, यानी पचास बटे तीन प्रतिशत की हमें कमी करनी होगी। लेकिन सवाल क्या कह रहा है? सवाल कह रहा है कि हाँ ते खपत में कमी कमी तथा पहले की खपत का अनुपात ज्ञात करो। अच्छा, खपत में कमी तथा पहले की खपत का अनुपात ज्ञात करो। हम्म, एक सेकंड, इसको रहने दीजिए होल्ड पे, ठीक है। ये क्वेश्चन का लैंग्वेज मैं नहीं समझ पा रहा हूँ, इतनी हिंदी एकदम शुद्ध हिंदी हमें भी नहीं आ रही, तो कि कहना क्या चाह रहा है, बाकी कुछ नहीं है, थोड़ा सा टाइपिंग मिस्टेक होगा, चलो इसको बाद में देख लेंगे, कोई बहुत बड़ा इशू नहीं है। एक कर्मचारी के वेतन में प्रतिवर्ष पचास प्रतिशत की वृद्धि हो जाती है, यदि अब उसका वेतन दस हजार रुपया हो तो चार वर्ष बाद उसका वेतन क्या, बहुत ही आसान है भाई। देखो एकदम सिंपल में, अभी वेतन कितना है भाई, दस हजार है, गुना का साइन, प्रतिवर्ष कितना बढ़ा, पचास परसेंट की वृद्धि, तो चार वर्ष बाद उसका वेतन, तो पचास परसेंट बढ़ा तो डेढ़ सौ बटे सौ पहला वर्ष, फिर डेढ़ सौ बटे सौ पहला वर्ष, फिर डेढ़ सौ बटे सौ पहला वर्ष, और फिर डेढ़ सौ बटे सौ पहला वर्ष। चार साल बाद आ गया वेतन। दो जीरो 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 दो जीरो, खत्म खेला। पंद्रह गुने पंद्रह गुने पंद्रह गुने पंद्रह, ये तो पंद्रह गुने पंद्रह दो सौ पच्चीस होगा, और ये भी पंद्रह गुने पंद्रह दो सौ पच्चीस होगा, यानी दो सौ पच्चीस गुने, सीधे कहिए ना भाई दो सौ पच्चीस गुने दो सौ पच्चीस यानी दो सौ पच्चीस का स्क्वायर। ट्रिक से हमने आपको स्क्वायर निकालने के लिए बोला था, पाँच का स्क्वायर पच्चीस, दो का स्क्वायर जीरो चार, ठीक है, और पच्चीस दूनी पचास, पचास दूनी सौ, तो सौ में हो जाएगा डबल जीरो और ये हो जाएगा चार और एक पाँच, five double zero two five है कहीं पे, एक बार फिर से भी कर लेता हूँ अपना, ठीक है, रुक जाओ भाई, ऐसे तो हमारा सही होना चाहिए कि five double zero two five होगा। पंद्रह को चार बार गुना करना है ना, fifteen into fifteen into fifteen into fifteen, हाँ फाइव डबल जीरो, अच्छा सिक्स टू फाइव है भाई, फाइव जीरो सिक्स टू फाइव, चलो कोई बात नहीं, छोटा सा मिस्टेक हुआ। चार साल बाद इतना हो जाएगा भाई वेतन। पचास परसेंट की वृद्धि यानी डेढ़ सौ बटे सौ, अब जितना साल बोले उतना बार गुना कर देना डेढ़ सौ बटे सौ से, ठीक है। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, ठीक है, रेडी। देखो जी, सवाल है तीन वर्ष पूर्व एक कस्बा होना चाहिए भाई, कस्बा, कस्बा यानी गांव हम बोल सकते हैं इसको, एक गांव कहिए, कस्बा कहिए, कुछ भी कह सकते हैं। तीन वर्ष पूर्व एक कस्बे की जनसंख्या एक लाख साठ हजार थी। इसमें तीन वर्षों में क्रमशः तीन परसेंट, ढाई परसेंट तथा पाँच प्रतिशत वार्षिक दर से वृद्धि हुई। तो इस कस्बे की वर्तमान जनसंख्या, ये करवे नहीं होना चाहिए भाई, कस्बा होना चाहिए। कस्बा यानी गांव, छोटा सा शहर बोला जाता है इसको। देखो सिंपल सी बात है, तीन वर्ष पूर्व, तीन वर्ष पहले एक कस्बे की जनसंख्या एक लाख साठ हजार थी, ठीक है, एक दो तीन चार जीरो गुना करिए, तीन वर्ष में क्रमशः तीन परसेंट, ढाई परसेंट और पाँच परसेंट की वृद्धि। तीन परसेंट बढ़ा होगा तो पहला साल हो गया होगा एक सौ तीन बटे सौ, ढाई परसेंट बढ़ा होगा तो एक सौ दो दशमलव पाँच बटे सौ, पाँच परसेंट बढ़ा होगा तो एक सौ पाँच बटे सौ। इतना कैलकुलेट करके जो आपका आएगा वो आपका उत्तर होगा, ठीक है। मैं इसका आंसर आपको बताता हूँ कि इसका आंसर क्या होगा, ठीक है। अब देखो मैंने स्ट्रक्चर तैयार कर दिया, अब ये तो इतना तो खैर आप लोग एज ए होमवर्क कर ही सकते हैं। अट्ठासी के बी, हाँ, सत्रह तिहत्तर छियासठ, सत्रह तिहत्तर छियासठ। आप इसको जब सॉल्व करोगे तो कस्बे की जनसंख्या सत्रह लाख तिहत्तर हजार नहीं, एक लाख सत्रह, एक लाख सतहत्तर हजार तीन सौ छियासठ। ये इस प्रश्न का बिल्कुल करेक्ट उत्तर है। बिल्कुल समझ, समझ में आ रहा है आप सभी को? यस या नो में जवाब दीजिए। मैं स्ट्रक्चर तैयार कर दूंगा, बाकी आपको सॉल्व करने का काम आपका रहा। एकदम ट्रिकली, कोई एक्स वैक्स का ज्यादा यूज नहीं रहेगा, कोई लोचा लपाटा नहीं रहेगा, बिल्कुल ट्रिकली रहेगा। दो वर्ष पूर्व एक, वो देखो कस्बे की जगह लड़का ने करने लिख दिया, एक कस्बे की जनसंख्या बासठ हजार पाँच सौ थी। कस्बे को छोड़कर शहर जाने वालों के कारण यह चार प्रतिशत प्रति वर्ष की दर से घटती जा रही है। तो कस्बे की जनसंख्या बहुत ही आसान है, दो साल पहले बासठ हजार पाँच सौ था जी, बासठ हजार पाँच सौ गुने कस्बे को छोड़कर शहर जाने वालों का के कारण चार प्रतिशत की दर से जनसंख्या घटती है। चार परसेंट के हिसाब से घटा तो छियानवे बटे सौ, लेकिन दो वर्ष बाद, ये दो वर्ष पहले का डाटा था इसलिए दो बार छियानवे बटे सौ करिएगा। तो आप कैलकुलेट जब करिएगा, ये क्वेश्चन नंबर 89 है और 89 का जो आपका आंसर होगा वो बी नंबर होगा। कैलकुलेशन करने के बाद आएगा सत्तावन हजार छः सौ। ये वर्तमान जनसंख्या, क्योंकि चार परसेंट लोग जा रहे हैं ना छोड़ छोड़ के, बन जाएगा। कहेंगे हाँ जी सर बिल्कुल मक्खन एकदम हो रहा है गणित। चलो एक और सवाल, एक जिले की जनसंख्या चौसठ हजार है, इसमें ढाई प्रतिशत वार्षिक दर से वृद्धि होती है तो तीन वर्ष बाद, बहुत ही आसान है। अभी चौसठ हजार है भाई, ढाई परसेंट को लिख देते हैं एक सौ दो दशमलव पाँच बटे सौ, ठीक है, ढाई परसेंट हो गया ना, ढाई परसेंट जोड़ दिया हमने। और तीन वर्ष बाद बोला है तो फिर से एक सौ दो दशमलव पाँच बटे सौ और फिर से एक सौ दो दशमलव पाँच बटे सौ, पॉइंट हटाओगे तो एक और जीरो नीचे आ जाएगा, ठीक है। ये क्वेश्चन नंबर नाइन्टी है और नब्बे नंबर क्वेश्चन का जो उत्तर होगा वो बी होगा अड़सठ हज़ार नौ सौ इक्कीस, ठीक है। इसको जब आप सॉल्व करोगे तो ये आपका उत्तर है। अब इतना मुझसे मत करवाना सॉल्व कि आप सर कर दो एकदम बच्चों की तरह सॉल्व, ठीक है। तो आज के सेशन में हमने नब्बे क्वेश्चन सॉल्व किया, मतलब नब्बे तक हम पहुंचे हैं। उम्मीद है कि बहुत जल्द हम इस चैप्टर को कंप्लीट करेंगे और लक्ष्य से बिल्कुल आगे बढ़ते चलेंगे। ओके।